इस वीडियो में हम लर्न करेंगे कि ऐसे अनलाइक फ्रैक्शंस जिनका न्यूमरेटर सेम होता है, उनको हम कैसे कंपेयर करते हैं, कैसे पता चलता है कि कौन सा फ्रैक्शन जो है वो ग्रेटर है, बड़ा है। तो एक सिंपल एग्जांपल लेते हैं। हमारे पास एक फ्रैक्शन है वन थर्ड और दूसरा फ्रैक्शन है वन फिफ्थ। ये दो फ्रैक्शंस अनलाइक फ्रैक्शंस हैं। क्यों अनलाइक फ्रैक्शंस हैं? क्योंकि इनके जो डिनोमिनेटर हैं वो क्या है, डिफरेंट है, सेम नहीं है। पर इनके जो न्यूमरेटर है वो क्या है, सेम है। दोनों का न्यूमरेटर कितना है, वन है। अब हमें ये पता करना है कि इनमें से कौन सा फ्रैक्शन बड़ा है, कौन सा फ्रैक्शन ग्रेटर है। तो हम एक रेक्टेंगुलर स्ट्रिप लेते हैं जो किसको रिप्रेजेंट कर रही है, होल को रिप्रेजेंट कर रही है। तो ये हमारी रेक्टेंगुलर स्ट्रिप है जो होल को रिप्रेजेंट कर रही है, और एक और रेक्टेंगुलर स्ट्रिप लेते हैं इसी साइज की दूसरे फ्रैक्शन के लिए। तो ये हमारी दो रेक्टेंगुलर स्ट्रिप्स हैं जो सेम साइज की हैं और जो दोनों फ्रैक्शंस के लिए किसका काम कर रही है, होल का काम कर रही है। अब पहले फ्रैक्शन के लिए इसका डिनोमिनेटर कितना है, थ्री है। तो हमें इस स्ट्रिप को कितने इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना पड़ेगा, थ्री इक्वल पार्ट्स में। तो पहली जो स्ट्रिप है हमने थ्री इक्वल पार्ट्स में क्या कर दिया है, डिवाइड कर दिया है। और सेकंड वाला जो फ्रैक्शन है उसका डिनोमिनेटर फाइव है। इसका मतलब इसको, इसकी जो, इसका जो होल है उसको कितने इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है, फाइव इक्वल पार्ट्स में। तो ये हमने फाइव इक्वल पार्ट्स में इसको क्या, इस होल को क्या कर दिया है, डिवाइड कर दिया है। वापस पहले फ्रैक्शन की तरफ आते हैं, न्यूमरेटर कितना है, वन है। सो हम इसका मतलब जो है एक पार्ट को, वन पार्ट को सिलेक्ट किया गया है। तो हम इस फर्स्ट पार्ट को सिलेक्ट करते हैं। तो ये जो फ्रैक्शन है वन थर्ड, ये जो है इस ग्रीनिश शेडेड रीजन को रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक उसी तरह से वन फिफ्थ फ्रैक्शन में इसका न्यूमरेटर वन है, तो हम इस पहले पार्ट को ग्रीनिश करते हैं। तो ये जो वन फिफ्थ फ्रैक्शन है ये इस सेकंड स्ट्रिप में इस ग्रीनिश पार्ट को क्या कर रहा है, शेडेड पार्ट को क्या कर रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है। तो हम देख सकते हैं कि जब हमने होल को थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया है तो एक पार्ट का साइज इतना है, और जब हम उसी साइज के होल को ज़्यादा पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, फाइव पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, तो हमारे पास जो है एक पार्ट का साइज पहले के मुकाबले क्या हो जाता है, छोटा हो जाता है, क्योंकि हमने होल को, सेम साइज के होल को ज़्यादा पार्ट्स में क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया है। ये ग्रीनिश पार्ट, इसका मतलब ये ग्रीनिश पोर्शन है, ये सेकंड वाले ग्रीनिश पोर्शन से क्या है, बड़ा है।
और इस ग्रीनिश पार्ट को कौन सा फ्रैक्शन रिप्रेजेंट कर रहा है? वन थर्ड। इसका मतलब जो वन थर्ड फ्रैक्शन है, जो वन थर्ड फ्रैक्शन है वो ग्रेटर, ये ग्रेटर देन का साइन है। कैसे बनाते हैं? दो डॉट्स, तीसरा डॉट और इन डॉट्स को ऐसे मिलाया तो ये जो, जो ये, ये जो इसका जो फेस है वो ग्रेटर नंबर की तरफ से ओपन होता है। तो one third fraction is greater than one fifth fraction. इसका मतलब ये हो गया कि वो फ्रैक्शन जिसका डिनोमिनेटर स्मॉलर है, छोटा है, जो है दूसरे फ्रैक्शन जिसका डिनोमिनेटर बड़ा है उससे क्या है, ग्रेटर है, उससे बड़ा है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि जब हम कम नंबर ऑफ पार्ट्स में डिवाइड करेंगे तो पार्ट्स का जो ईच पार्ट का जो साइज होगा वो क्या होगा, ग्रेटर होगा, बड़ा होगा उसके मुकाबले जब हम होल को ज़्यादा पार्ट्स में क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। और अब हम अगर इन फ्रैक्शंस को देख-, देखें, टू थर्ड्स और दूसरा फ्रैक्शन टू फिफ्थ्स, अभी भी हमारे डिनोमिनेटर थ्री एंड फाइव हैं, पर न्यूमिरेटर को हमने क्या कर दिया, टू कर दिया है, पर न्यूमिरेटर अभी भी दोनों फ्रैक्शन के क्या है, सेम है। ओके, सो क्योंकि हमने डिनोमिनेटर थ्री एंड फाइव ही रखा है, इसका मतलब यही होल काम करेंगे। और अभी भी टू थर्ड के लिए होल को कितने पार्ट में डिवाइड करना पड़ेगा, थ्री इक्वल पार्ट्स में, और जो टू फिफ्थ है उसके लिए कितने इक्वल पार्ट्स में, फाइव इक्वल पार्ट्स में। सो अभी टू थर्ड के लिए हम इस वाले स्ट्रिप के कितने पोर्शंस, कितने पार्ट्स लेंगे, two parts, and two fifth के लिए सेकंड स्ट्रिप अभी भी कितने पार्ट्स लेंगे हम, इसमें भी कितने पार्ट्स लेंगे, टू पार्ट्स। और हम ये देख सकते हैं कि जो, जो फ्रैक्शन, अ, टू थर्ड है, ये टू थर्ड रिप्रेजेंट कर रहा है, इसका जो पोर्शन है, जो साइज है वो क्या है, बड़ा है, किससे, टू फिफ्थ वाले फ्रैक्शन से, टू फिफ्थ वाले फ्रैक्शन से। ओके, सो इसका मतलब two third is greater than fraction two fifth. तो हमारे पास एक सिंपल सा रूल आ गया है। तो क्या कहता है rule, if the numerator in two unlike fractions, two unlike fractions is same, numerator is same, then the fraction with the smaller denominator, the fraction with smaller denominator is greater of the two, greater of the two fractions. Okay, तो इस रूल का क्या फायदा हुआ, अगर हमें कोई भी अनलाइक फ्रैक्शंस दे रखे हैं जिनके न्यूमरेटर सेम है, तो हम बिना डायग्राम बनाए हुए ओके ये पता कर सकते हैं कौन सा फ्रैक्शन क्या है, ग्रेटर है। तो एक एग्जांपल लेते हैं। हमारे पास दो फ्रैक्शंस हैं, एक है सेवन थर्टीन्थ और दूसरा फ्रैक्शन है सेवन इलेवेंथ्स और हमें ये पता करना है कि इन दो फ्रैक्शंस में कौन सा फ्रैक्शन बड़ा है, कौन सा ग्रेटर है। तो ये दो फ्रैक्शन कैसे फ्रैक्शंस हैं? अनलाइक फ्रैक्शंस, क्योंकि इनके डिनोमिनेटर क्या है? डिफरेंट हैं, पर इनके न्यूमरेटर क्या है? सेम है। ओके, सो इस रूल के अकॉर्डिंग वो फ्रैक्शन जिसका न्यूमरेट, जिसका डिनोमिनेटर जो है स्मॉलर है, इलेवन थर्टीन से स्मॉलर होता है, वो क्या होगा? ग्रेटर होगा। इसका मतलब जो ये फ्रैक्शन है सेवन इलेवेंथ, सेवन इलेवेंथ ये ग्रेटर होगा किससे? सेवन थर्टींथ से। Thank you.